तो दोस्तों आज की जो वीडियो है इसमें आपको बताऊंगा अपने जो व्हाट्सअप होता है उस पर जो है एक नया फीचर आया है जिस पर हम जो है मैसेज पर रिएक्ट कर सकते हैं वहाँ पर इमोजी के साथ। तो बहुत सारे लोगों को इसको यूज़ करना नहीं आ रहा है, किस तरीके से यूज़ करें, और बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जिनके व्हाट्सअप पर ये फीचर अवेलेबल नहीं है, मतलब बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके व्हाट्सअप पर ये फीचर नहीं आया है अभी तक। तो किस तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हो वो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा, और साथ ही ये भी बताऊंगा कि अगर आपके व्हाट्सअप में ये फीचर नहीं आ रहा है तो आप किस तरीके से उस फीचर को यहाँ पर व्हाट्सअप में लेकर आ सकते हो। तो चलिए दोस्तों आज की इस कमाल की वीडियो को शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। तो हेलो दोस्तों, मैं हूँ रोहित और आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो चलिए आज को सीखते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पर मैं आ चुका हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर। पहले तो मैं आपको बता देता हूँ कि आप इसको यूज़ कैसे कर सकते हो। यहाँ पर मैं व्हाट्सअप पर जाता हूँ, जैसे मैं व्हाट्सअप पर आ चुका हूँ, यहाँ पर एक मैं कोई सी भी चैट को ओपन कर लेता हूँ। तो सिंपली मैंने जो है एक चैट यहाँ पर ओपन हो चुकी है और मैंने यहाँ पर ओपन कर ली है। अब आप यूज़ कैसे करोगे इसको, मतलब जो रिएक्ट वाला ऑप्शन होता है, मतलब फीचर होता है उसको। तो जैसे ये वाला मैसेज है, इस पर आपको लॉन्ग प्रेस करके रखना है और जैसे आप छोड़ोगे तो यहाँ पर जो है कुछ इस तरीके से यहाँ पर इमोजी बने हुए आ जाएंगे। तो यहाँ पर जैसे रिएक्ट कैसे करना है, तो जैसे ये थम्सअप वाला है तो इस पर मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पर आप मैसेज के नीचे आप देख सकते हो यहाँ पर जो है ये इमोजी यहाँ पर लग चुका है और उसके पास भी ये जो है दिखाई देगा। जैसे इसको मैं फिर से रिप्लेस करना चाहता हूँ, जैसे हार्ट वाला देना चाहता हूँ, तो आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पर आपको लॉन्ग प्रेस करके रखना है जिस भी मैसेज पर आप रिएक्ट करोगे, और सिंपली आपको क्या कर देना है, यहाँ पर आपको जैसे हार्ट का देना है तो यहाँ पर हार्ट पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पर जो है आपका जो रिएक्शन होगा वो यहाँ पर मैसेज पर हो जाएगा। अब मैं आपको बताता हूँ कि आप किस तरीके से इस ऑप्शन को, मतलब इस जो फीचर है ये अगर आपके व्हाट्सएप में नहीं आ रहा है, बहुत टाइम हो चुका है, तो यहाँ पर आप किस तरीके से इसको लेकर आ सकते हो। तो सबसे पहले तो आपको क्या कर देना है, आपको यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक कर देना है, जो कि यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ दिखाई देंगे। तो यहाँ पर मैं थ्री डॉट पर क्लिक करता हूँ। जैसे यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर सिंपली आपको सेटिंग्स में चले जाना है। तो यहाँ पर मैं सेटिंग्स में जाता हूँ। यहाँ पर जाने के बाद आपको जो है चैट्स में चले जाना है, जो कि यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा। तो यहाँ पर चैट्स में मैं जाता हूँ। तो चैट में जाने के बाद आपको सिर्फ नीचे नीचे आ जाना है। यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा आपको चैट बैकअप का। तो सबसे पहले तो आपको चैट बैकअप पर क्लिक करके आपको चैट का जो भी बैकअप है, जितनी भी आपकी चैट है उसका बैकअप आपको ले लेना है।
तो यहाँ
पर आप बैकअप पर क्लिक करोगे तो आपका जो बैकअप होगा वो आपके ईमेल एड्रेस पर पहुँच जाएगा, मतलब इस पर बनकर। और फिर आपको क्या कर देना है, जैसे आप बैकअप लोगे और कंप्लीट हो जाए तो आपको क्या कर देना है, आपको व्हाट्सअप का जो एप्लीकेशन है उसको यहाँ पर आपको अनइंस्टॉल करना है। क्योंकि बहुत सी बार क्या होता है कि अगर कोई भी नया फीचर आता है तो हमारे पास जो है बहुत ही ओल्ड जो व्हाट्सअप होता है वो रहता है, तो मतलब बहुत ही डिले आता है, मतलब जो भी अपडेट आता है वो बहुत ही डिले हो जाता है, इसलिए आपको ये ऑप्शन नहीं मिल रहा है। जैसे आप इसको अनइंस्टॉल करोगे प्ले स्टोर पर जाकर और वहाँ पर फिर से आपको इंस्टॉल कर लेना है, क्या होता है जो भी नया व्हाट्सअप होता है वो उसमें जो है सारे फीचर जो है अपडेट रहते हैं, मतलब जो भी फीचर है वो सभी उसमें इंक्लूड रहते हैं।
उससे
आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आपका जो व्हाट्सअप पे ये फीचर है ये भी यहाँ पर इनेबल हो जाएगा।
तो I hope कि आपको पता चल गया होगा आप जो है अपने व्हाट्सएप पर किस तरीके से इस फीचर का यूज़ कर सकते हैं, जो कि मैसेज रिएक्शन का होता है, मतलब मैसेज को रिएक्ट करने का, जिस पर हम इमोजी के थ्रू यहाँ पर रिएक्ट कर सकते हैं। और किस तरीके से आप जो इस फीचर को ला सकते हो अपने व्हाट्सएप पर, ये भी आपको पता चल गया होगा। तो I hope video आपको पसंद आएगी दोस्तों। वीडियो चलेगा तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल आइकन को प्रेस कर देना। और चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।